नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे yuva manch के अध्यक्ष अनिल सिंह की रिहाई की। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे tgt pgt 2021 की एक महत्वपूर्ण नोटिस आज जारी हुई है। और लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं एक लाख सैंतीस हजार शिक्षक भर्ती के लिए होने वाले धरना प्रदर्शन की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके के ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों को मैंने ये बात बताई थी कि yuva manch का जो धरना प्रदर्शन चल रहा था लगातार पिछले दस दिन से, तो शासन के द्वारा उस धरना प्रदर्शन को रुकवा दिया गया ये कहकर के कि राष्ट्रपति महोदय आ रहे हैं इसलिए इस प्रदर्शन को रोक दीजिए। तो yuva manch ने इसका विरोध किया लेकिन धरना प्रदर्शन को रोक दिया शासन के कहने पर। हालांकि यह जो धरना प्रदर्शन हो रहा था वो पूरी तरीके से शांतिपूर्वक हो रहा था, लेकिन कल नाटकीय अंदाज में कल रात को अनिल सिंह के जो नैनी में उनका आवास है वहां से इनकी रात में गिरफ्तारी कर ली गई क्राइम ब्रांच के द्वारा। उसके बाद में बहुत सारे संगठनों ने, बहुत सारे छात्रों ने विरोध किया, लेकिन प्रशासन का ये कहना था और भी लोगों को, बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया था। कल जैसे अमरिंदर सिंह बाहुबली को होम अरेस्ट किया गया और बाद में उनको थाने में बिठा बिठाए रखा गया पुलिस के द्वारा। ऋचा सिंह जो समाजवादी पार्टी की जो ने, अम, महिला नेता हैं उनको भी हाउस अरेस्ट किया गया और भी बहुत सारे लोगों को किया गया। लेकिन हाउस अरेस्ट तो चलो ठीक है, और yuva manch के जो अध्यक्ष है अनिल सिंह, इनको कल जो है, जो है गिरफ्तार कर लिया गया। और अभी अभी जानकारी ये मिली है, थोड़ी देर पहले मेरी इनसे बात हुई है, लगभग पौने सात बजे इनसे बातचीत हुई है अनिल सिंह से कि जो है इनकी रिहाई जो है हो गई है और शासन ने इनको जो है रिहा कर दिया है अभी अभी। और चूंकि बहुत सारे विद्यार्थियों के लगातार मेरे पास फ़ोन आ रहे थे कि सर क्या हुआ, छूटे कि नहीं छूटे, तो ये तस्वीरें आप लोग देख रहे हैं, ये नैनी की ही तस्वीरें हैं। यहाँ पर पीछे लिखा भी होगा, ये देख लीजिए, ये हिस्ट्री सीटर ना नैनी थाना जनपद इलाहाबाद प्रयागराज। और यहाँ पर पूरे दिन इनको बिठा करके रखा पुलिस ने। yuva manch की तरफ से भी इसकी निंदा की गई है संगठन की तरफ से, और लिखा हुआ अनिल सिंह की गिरफ्तारी की yuva manch ने तीखी निंदा की है। बेरोजगारी दिवस के संयुक्त आह्वान पर सत्रह सितंबर को पत्र गिरजाघर में बड़ा प्रदर्शन का ऐलान होगा। प्रयागराज में राष्ट्रपति के आज के कार्यक्रम में पूर्व कल देर रात yuva manch के अध्यक्ष अनिल सिंह को उनके नैनी स्थित आवास से पुलिस प्रशासन द्वारा गिरफ्तार किए जाने पर yuva manch ने तीखी निंदा की है। और वहीं पर yuva manch के जो अन्य नेता हैं उन्होंने भी इसका विरोध किया है। सीएमपी डिग्री कॉलेज के पूर्व अध्यक्ष हैं कर्ण सिंह परिहार, उन्होंने लिखा है कि महामहिम राष्ट्रपति के कार्यक्रम को लेकर के yuva manch ने प्रशासन से उनकी मदद करने के लिए कहा भी था, लेकिन पुलिस ने जबरन उन्हें गिरफ्तार करके लोकतंत्र का गला घोटने का काम किया है। yuva manch के अध्यक्ष अनिल सिंह को गिरफ्तार किया जाना सरकार के खिलाफ एक लंबे आंदोलन का आगाज। फिलहाल कल विद्यार्थी बारह बजे इलाहाबाद विश्वविद्यालय में शहीद लाल पदमधर जी की जो प्रतिमा है उसको माल्यार्पण करेंगे। कल ये विद्यार्थी वहां पर पहुंचेंगे। चलिए बात कर लेते हैं tgt pgt 2021 चयन बोर्ड ने आज एक महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया है और ये नोटिस है तदर्थ शिक्षकों की। अभी मैंने आप लोगों को 25 तारीख को, 25 अगस्त को मैंने आप लोगों को बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया है कि जो तदर्थ शिक्षक आवेदन नहीं कर पाए थे, जिनको वेतन नहीं मिलता था, हालांकि बाद में ये मान लिया गया कि ये भी तदर्थ शिक्षक हैं और तब तक चयन बोर्ड की जो वेबसाइट है वो बंद हो चुकी थी, इसलिए ये विद्यार्थी सुप्रीम कोर्ट चले गए थे कि हमको भी आवेदन करने का मौका दिया जाए। हमने आवेदन में ये लिखा ही नहीं है कि हम तदर्थ शिक्षक हैं तो हमको भारांक नहीं मिलेगा, इसलिए इन तदर्थ शिक्षकों को आवेदन करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से कहा गया था, इसलिए इनको आवेदन करने का फिर से मौका दिया गया है। आवेदन करने का नहीं, केवल अगर इन्होंने आवेदन किया होगा फ्रेश अभ्यर्थी के रूप में तो उसमें केवल इतना ये एडिट करेंगे कि ये तदर्थ शिक्षक हैं या नहीं है, यस या नो। ये देखिए, ये नोटिस जारी की हुई है चयन बोर्ड के द्वारा 11 सितंबर 2021 की है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा अधिनियम 2021 धारा सोलह ई ग्यारह के अनुसार ये सब लिखा हुआ है नीचे। यहाँ पर आपके काम की बात तो नीचे है कि इसका फ़ायदा क्या है। इसका फ़ायदा सभी लोगों को है, जितने भी विद्यार्थी हैं, तदर्थ शिक्षक हों चाहे तदर्थ शिक्षक ना हो, सबको फ़ायदा है। मैं बताऊंगा फ़ायदा क्यों मिलने वाला है। लिखा है तदर्थ शिक्षकों के लिए कि जो विज्ञापन संख्या में टीजीटी और पीजीटी प्रवक्ता संवर्ग में अगर इन विद्यार्थियों ने, तदर्थ शिक्षकों ने फ्रेश अभ्यर्थी के रूप में अगर आवेदन किया है, क्योंकि तत्समय विज्ञापन में वेतन आहरण की सूचना भरना अनिवार्य था, ऐसे अभ्यर्थियों को माननीय सर्वोच्च न्यायालय में योजित संख्या इतना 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 25 अगस्त 2021 के समादर में उनकी तदर्थ शिक्षक संबंधी सूचनाएं प्रदान करने का अवसर प्रदान किया जाता, किंतु इस हेतु विस्तृत अनुदेश चयन बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिया गया है कि ये। और नीचे लिखा है कि ऐसे अभ्यर्थी दिनांक 11 सितंबर से लेकर के 15 नवंबर 2021 के मध्य पूर्व में किए गए पंजीकरण संख्या के सापेक्ष अपने आवेदन में तदर्थ शिक्षक होने की सूचना दे सकते हैं। ऐसे अभ्यर्थियों द्वारा तदर्थ शिक्षक होने की सूचना के अतिरिक्त पूर्व में प्रदत्त किसी प्रकार की सूचना को अद्यतन अपडेट नहीं किया जाएगा। जो फॉर्म इन विद्यार्थियों ने भरा है उसमें और कोई अपडेट नहीं कर पाएंगे, नाम, अनुक्रमांक, रोल नंबर, विषय कुछ भी नहीं, केवल तदर्थ शिक्षक हैं या नहीं है, अगर हैं तो किस विद्यालय में, इसके अलावा और कुछ नहीं। लिखा है उक्त के अतिरिक्त अन्य किसी, तो ये इन, ये इनकी इन विद्यार्थियों के बारे में लिखा है। और यहाँ पर बार बार इस बात को लिखा है कि उपरोक्त सूचना प्रदान करने की जो अंतिम तिथि है वो दिनांक 15 नवंबर 2021 है। इसके पश्चात इस संबंध में किसी प्रकार की ऑनलाइन या ऑफलाइन प्रत्यावेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा।
तो इतना जो तय है, जो लोग बता रहे थे कि नहीं छः तारीख को रिजल्ट आएगा, आठ तारीख को आएगा, दस तारीख को आएगा, तो मैंने आप लोगों से पहले ही बताया था कि रिजल्ट पंद्रह के पहले, बीस के पहले हर हाल में रिजल्ट नहीं आएगा, चाहे वो टीजीटी हो चाहे वो पीजीटी हो। तो अभी ये तो अपडेट ये करेंगे अभी तदर्थ शिक्षक, उसके बाद में इनका जो भारांक है वो जोड़ा जाएगा, फिर रिजल्ट बनेगा। और चयन बोर्ड की ये कोशिश है कि जो है बीस तारीख के आसपास पीजीटी के जो परिणाम है वो जारी कर देगा। तो याद रखिएगा कि जो इसका जो परिणाम है पीजीटी का वो 20 सितंबर के आसपास आ सकता है, 20 सितंबर के बाद। और अब हम लोग बात कर लेते हैं एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षक भर्ती को पूरा करने की जो विद्यार्थी मांग कर रहे हैं, इन विद्यार्थियों का धरना प्रदर्शन है पंद्रह तारीख को। ये वो विद्यार्थी हैं जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सुपर टेट पास हैं और ये चाहते हैं कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के जो रिक्त बाईस हज़ार पद हैं उन विद्या उन पदों पर इन विद्यार्थियों का चयन कर लिया जाए। ये देखिए मेरे पास विद्यार्थियों ने कुछ वीडियोस भेजे हैं और इन विद्यार्थियों ने अपील की।
साथियों नमस्कार, मैं विवेक द्विवेदी बाईस हजार समर्थक टीम से। साथियों आप सभी लोगों से निवेदन है, जिन्होंने उनहत्तर हजार में एग्जाम दिया है, जो कट ऑफ को क्रॉस किए हैं, वो चौदह तारीख को हर हालत में लखनऊ एस पहुंच जाएं, क्योंकि हम लोगों ने महाधरने का ऐलान कर दिया पंद्रह सितंबर को। जो भाई बहन एक दूसरे से कांटेक्ट में जुड़े वो फ़ोन करें, जो मीडिया से नहीं वो एक दूसरे को बताएं, लेकिन हर हालत में सभी अभ्यर्थी हमारे भाई बहन चौदह सितंबर तक लखनऊ एस में पहुंच जाएं और धरने को सफल बनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।
नमस्कार साथियों, मैं अरविंद सिकरवार आप सभी भाई बहनों से यही अनुरोध करता हूँ, चौदह सितंबर की रात्रि तक आप एस सी लखनऊ पहुँच जाएं। भाई और बहनों, मेरा एक ही निवेदन है, सिर्फ <clears throat> भगवान से मेरी ये देखो, हर एक रात के बाद उजाला होता है, ये उजाला आपके जीवन में आने वाला है। इस उजाले को स्वीकार करो। एक दिन आपकी ज़िंदगी का ये बड़ा कीमती दिन है और आपके जीवन में सवेरा लाने वाला है, इसलिए आप।
टीम लीगल टीम से शिखा पाल बोल रही हूँ। जैसा कि आप लोगों को पहले भी अवगत कराया जा सक चुका है कि हमारे महाधरने की डेट घोषित हो गई है पंद्रह सितंबर की, मगर आप लोगों को पंद्रह सितंबर को नहीं चौदह सितंबर की शाम को हर हाल में लखनऊ की धरती पर आना आवश्यक है, क्योंकि पंद्रह तारीख को आने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि जो आसपास के लोग हैं वो बहाना बनाते हैं कि हम सुबह आ जाएंगे, दोपहर में आ जाएंगे, मगर हमको यहाँ पर संख्या चौदह की शाम को चाहिए। अब आप लोगों से केवल एक दिन का समय मांगा जा रहा है, ये समझ लीजिए कि हम यहाँ पर आ रहे हैं। आप जानते हैं कि अगर यहाँ पर संख्या रहती है आपको भी अच्छा लगे, पचहत्तरों जिलों से लोग आते हैं, आप कम से कम यही सोच के चलिए कि हमारा पचहत्तर जिलों के लोगों से मिलना जुलना हो जाएगा और हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि किस तरीके से एक परिवार की तरह रहते हैं। कभी आप आए नहीं तो यहाँ का आनंद क्या जानेंगे। तो मैं चाहती हूँ कि सारे जितने भी बाईस हज़ार के लोग हैं सारे के सारे चौदह की शाम को यहाँ पर आ जाए और हमारे जो पंद्रह को महाधरना की डेट उसको सफल बनाने में हमारा सहयोग दें। धन्यवाद।
तो ये सुन रहे थे आप उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के सुपर टीईटी पास अभ्यर्थियों की जो लगातार लगभग सत्तर पचहत्तर दिन से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। मुझे तो लगता है कि शायद पचासी दिन हो चुके हैं। और पानी पर चक पानी की टंकी पर चढ़ कर के इन लोगों ने प्रदर्शन किया। दिन रात ये विद्यार्थी वहाँ पर पड़े हुए हैं। तो फिलहाल ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।